खादे नागरी का पूर्ती मंत्री राजंदर गरेक ने गुमार्मी विधानसवक्षेते के विविन ग्रामिन शेक्रों के लोगों के समस्याएं सुनी वहीं पर कुछ ग्रामिनों की समस्या का मौके पर ही निप्टारा कर दिया गया और कुछ समस्याओं का अधिकारियों को जल से जल हल करने के निदेश दे दिये गए हैं ग्रामिनों ने खादे नागरी का पूर्ती मंत्री से गुमार्मी विधानसवक शेतर में आ रही बिजली और पानी की समस्याओं के बारे में अफगत करवाया तो मंत्री ने ग्रामिनों का बताया कि ग्रामिन खेतर में बिजली की विवस्था को सुधारने के लिए परियास किये जा रहे हैं उन्होंने बताया कि उछर पंचायत में बिजली के पूलों के बदलने के लिए 35,00,000 रुपे सब्कृट किये गे हैं को सब को बदलनी जी न हले तो ये सी पंचाहर जा रहा है ini को ऐसे पानी के लिए पीने के पानी की समस्या थी उसको भी ustro किया जा जा रहा है आध पीने के पानी पर चुन्ह जा रहा हुँ अब कि लोगों पुपने इंडिवीज्ड किशी कुनेक्शन लेकिन अब किसी पंचायत का पाणी नहीं है, किसी गाउँ में पाणी नहीं है ये स्मॉफध आज हर गाव में पानी जो है सुमय पर दिये जा रहा है आज हाई नहाई धन्याई डिया झाव में गुरान्वे घ्सू टरासी जो है आज हो टे तेस